नमस्कार दोस्तों देव भूमी यातरा में आपका स्वागत है मैं उतेंदर नेगी आप देख रहे हैं गड़वाल का फुर्बाद 2019-2020 मैचेस के कुछ मुक्यांस जो परिकल्पना है जो कंसेप्ट है दूर से जो टीम आती है जो महमान टीम होती है पहले उनसे हम लोग मिलते हैं उनके बारे में पूछते हैं गोया कोई दिक्कत तो नहीं है किसी तरह ठैरने में रहने में खाने पीने में और अलंके आईजुन समीती की ओर से इस तरह की पुपता ब्योस्ता है किसी तरह से खिलाडियों को दिक्कत नहो और अब डिफेंडिंग चैंपियन गड़वाल राइफल रिजिमेंटल सेंटर के खिलाडियों से परिछेफ राप करते हैं मानिय मुक्यतिती सिरी बलबीर सिंग रावत जी सिरी विकास दूलिया जी सफेद रंग की जर्शी सफेद देकर में गड़वाल राइफल रेजिमेंटल सेंटर लैंसी डाउन की टीम है जबके नीले रंग की जर्शी और काले नेकर में दिल्ली की टीम है सबसे बड़ा मैच है तो फिलाल हम दर्सकों को ये बता रहे थे पूल ये का ये आकरी मैच है इस मैच को अगर गड़वाल राइफल की टीम जीते की तो सेमी फैनल में परिवस्ट करेगी और इस पूर्थी कलब दिल्ली की टीम अगर ड्रॉ भी खेलेगी तो उनके क्वाटर फैनल में पहुचने की संभावने बरकरा रहे जहां पर छेटीमें पहले से मौजूद है फिलाल मैं शुरू हो गया है और सपेद रंगी जर्सी में गड़वाल राइफल रेजिमेंटर सेंटर डिफेंडिंग चेंपियन की टीम है और ब्लू रंग की जो टीम है वो है इस पूर्ती कलब दिल्ली की टीम और जोरदार मुकाबला होने की पूरी सम्मावना है और मैं एक फुटबोल प्रेमी होने के नातिया कह सकता हूं कि फाइनल से पहले का सबसे बड़ा मैच है जो आप देख रहे हैं मेरे साथ अनूप जक्वोला जॉंटी मौजूद है फिलाल मैच चल रहा है और दरसको को म ने बताया था पहले से यह बहुत बड़ा मुकाबला है नौकाउट मुकाबला है इस मैच में गड़वाल लाइफल के लिए डूएट डाई वाली सिच्वेशन है अगर उड्रोवी खेलेंगे तो उनकी मुस्किल है और बहुत बढ़िया पहले ही तो मिनट में गड़वाल लाइफल के लिए जीत जरूरी है और दिल्ली के लिए ड्रॉवी काफी है इसलाल यह मैच की स्थिए है और गड़वाल लाइफल फॉज की टीम है कभी नहार मानने वाली टीम गड़वाल लाइफल डिफेंडिंग चैंपियन उनको आज जीत दर्जकन्दी है इस पूर्ति सब्सक्राइफल के लिए और इस टीम के जो खिलाड़ी है इनको लेकर हमारे अस्तानी है जो सुनील रावत जी वह भी विद्योस का दोरा कर चुके हैं उन्होंने मुझे बताया है कि दानिस ऐसे खिलाड़ी है जिरोंने इंटरनेशनल टूर्णमेंड में एक टूर्णमें करें बहुत बड़ा मैच है 14 नंबर की जर्शी पहने खिलाड़ी ने के इंको बढ़ाया है ताहिने जोड़ते खिलाड़ी जा रहे हैं वहां पे गड़वाल हो लीगे और बहुत बड़ा मुकावला डू एंडाई इसाडर मैच है ये पूले का आखरी मैच आप देख रहे है ससितर बड़्जी को समर्पीट राश्री अस्तर की फुटबोल पर दीऊ अगी तो ओल इंडिया आम अमन्तरन कप इसे और पक पैसे गड़वाल कप जिसे जिसके बड़ाए में बढ़ा रहा है उनिस सो छपन अन पड़ाव में टूनमेंट होता सा 1986 तक और नजीवाबाद आका स्वाणी केंदर से लाइव और बहुत बढ़िया बोकाई अब हो सकता है और वे वोटेस्टी पूटबॉल गाम हो जाहिए रहा और मैं तो यह कहूंगा जिन दर्सकों के पास पांच जन्वरी को फाइनल देख दंदार शुरुआज की है बहुत बढ़िया सुरुआज गडवाल नाइफल ने की है डिफेंडिंग जैंपियन है ऐसे ही नहीं उन्होंने दर्साया है लेकिन दिल्ली की टीम को भी मालूम है कि दिल्ली से आये हैं तो कुछ लेके ही जाएंगे यह बात सही साविक हो पाती कि देखने वाली बात है मुख्यातिति के रूप में हैं बल्विर सिंग्रावर जी सिद्वली फनीचर्स के ओनर हैं और एक बल्ली भाई के नाम से पॉपलर है पूरे कोड़दुआर में और बहुत ही अच्छा फनीचर उनकी सोरु में मिलता है और आप जा सकते हैं देख स हैं और दिल्ली की सरदी अब कोड़दुआर में भी आ चुकी है और इतनी ठंड है मगर ठंड केवल ग्राउंड से बाहर लग रही है मगर ग्राउंड के अंदर जो खिला रही है उनको कोई ठंड वैसूस नहीं उनको तो एक लाक रुपे और वो चमचमाती ट्रॉफी जिस से पहले मैच में उतरेते हैं दो तीन बदलाओं मुझे नजर आ रहे हैं देखना हो का बना सकती है यहां पर चोटा पास दिया जोड़ नंबर की जर्सी के लिए राइट फ्लैक से जवाब यह नंबर की जर्सी बाल को लिके आके बढ़ते वे इस से पहले वाले मैच से पह आपको बता रहे हैं तकनी की रूप से हम आपको यह नहीं कह सकते हैं तो इस्तिती है पॉइंट टेविल में अगर दिल्ली की टीम डौ खेलेगी तो उनके चांसे ज्यादा है गडवाल लाइफल के लिए हराल में मैच जीतना जरूरी है और गडवाल लाइफल ने शुरू क्या हमला बनाने की दाइने फ्लैंक से दिल्ली के खिलारी गेंद को पकड़ने पाएं गेंद चलेगी गोल लाइन से बाहर अखा जाएगा अब गोल किक के लिए शूने-शूने की बरावरी पर चलना है यह मैच काफी बड़ा मुकाबला साजिदर बड़ जी को समर्पित ओल इंडिया फुटबॉल पर चोगिता का यह बहुत महत्तोपॉन मैच इस मैच को जीतने वाली टीम वाटर फैनल में प्रविस कर जाएगी पूल एक आखरी मैच चल रहा है डिफेंडिंग चैंपियन गड़वाल राइफल और इस पूरती कलब दिल्ली और अभी तक के मै जी हाँ बिल्कुल बदलाओ नजर रहा है लगबग मुझे मैसूस हो रहा है कि तीन से चार प्लियर इसमें चेंज होए है और एक अच्छा चेंज किया है और उन्होंने देखा होगा इस पूरती कलब दिल्ली की टीम किस तरीके से खेल केल दिया क्योंकि तकनीकी रूप से कहें तो और या आज के जो मॉडरनिर है की जो फूट बॉल है वो इस पूरती कलब दिल्ली के पास है वो ही उसको ही देखते वे कुछ बदलाओ की होंगे यहाँ पर कोच अरुने और देखने वाली बात ही होगी क्या कोच कम प्लियर अरुने की मैदान पर उतरेंगे या न यंतर की आया हुए अभी नाई नमर की जैसी पहने वे खिलाडी ने अभी भी कंट्रोल पर है बॉल अभी यहाँ पर उनसे बॉल चेलिए 14 नमर की जैसी तेज नहीं यहाँ पर देखने को मिला जिस तरीक से बॉल को लेके आगे बढ़ रहे हैं राइड फ्लैंक से बॉल को के खिलाडी और दिल्ली के खिलाडी भी चुकि बहुत बढ़िया निक में हैं ले में तो निसी तोर पर आज जो मैच का मजा है दो दर सको को देखने को मिलेगा और आज तो फिल्कुल ठटका एसास होगा नहीं हुए और हमने तीन उप्संदे रहे हैं आपको बाकि एकर आ के खिलाडी को तो मैच में सब तरह की चीजे हैं और ये बड़ा मुकावला है गड़वाल लाइफल जानती है डिफेंडिंग चैंपियन है उन्होंने इस टूर्नमेंट के लिए कई टूर्नमेंट छोड़े हैं तो इसने चोड़े हैं कि वह फाइनल जीतना चाहते हैं लेक बाइफलेंग से और अब गेंट को उन्होंने बहुत अच्छा पास निकाला है तीन क्लाडों के मीच से और ये कोसिस जरूर होती लेकिन ये खत्रे को देखते हैं साइड लाइन से बाद हैं जो भी ओजॉन्टी मैच का रिजल्ट क्या होता है ये तो नभी बिलट के बाद बालूम चलेगा हम तो दर्सकों को खाली एक चीज़ बताना चाहरे है कि दिल्ली का पनला इसलिए बारी है पहले के मैचों के मुकाबले कि उन्होंने तीन एक से कोड़दवार को पराजित किया तो गोल अंटर जो है दिल्ली के बक्स में है जी हाँ आपकी बाद से सहमत थो अच्छा चेंज है यहां ऊपर मुका उसकता है रखित मुस्तध्वादल और आस तो बादल ही बादल शाये है और बादल पाशनम की चीज़्स पे और बाल को निकाला बैकला बाईन से बहाा तो फलैकाल की बिलेगी यहां पे यह फ्लैकिक में क्या कोछ उसके पुरा लेते हैं और आफ कर देखने को पाज़ए करने ठीवेग हैं तर पाइघकर लिए अब आपिए पर जिस तरीके से कणवाल रजिमेंट ने दबाव किया हूथ उस दबाव को कहीं ने कहीं अब दूर कर दिया इस पूर्थी कलिब ने इस गोल को ताकिया और दरसा काफी खुश है और जॉंटी सबसे बड़ी बात यह कि गोल जो जो खिलानी ने मारा वो उससे दूसरे खिलानी चाहरे थे वो किक को ले लेकिन उन्होंने अपना पॉंफ्रेंस दिखाया होगे दिल्ली के उपर और दिर्वालावल की टीम बहुत हमता है कि वो गोल मार सकती है लेकिन मैच बहुत अच्छा है और आज आयोजुन समीथी ने सब जब रिकलती है कि टिकट की पैसे नहीं लिए अगर आज एक हजारों पे टिकट होता तो आयोजुन समीथी का सारा ज फ्रीकिक अरुनेगी का जिसने वो मैच को पलड दिया था चाहे गड़वाल कप की पिछले साल की बाच जिसमें अरुनेगी लास्ट टाइम बे उत्रे और उने मतला अपने आपको साबित किया गड़वाल रेजिमेंट ने कि हम ये कर सकते हैं I can do वाली बात जो है उनके अ उसकी बाद बैक टूबैक दो गोल किया जिसे दो एक से उने जीत थासील भी मगर वेक टब गेम था कुड़वार के लड़को ने बहुत सांदर खेल दिखाया था उस मैच में मगर हम बात करेंगे आज की इस मैच की ये मैच जो है पॉपलिट्री की सारे रिकॉर्ड तोड करेंगे हो वाली इस्तिती में सब्ड़ार रेजिमेट की इनकुल सही कहता वर यह इंपिर हमारे साथ जुड़े है बावर शेटर के वियोट इस जुड़ेवे कारवार को पॉपल्पल के बहुत बड़े प्रसंदक है तो पिलाल मैच का जो रोमाज है वो चरण जीमा पर है और यह मैच बहुत बड़ा मैच होने वाला है जिल्दी की टीम घड़वाल राइपल को असानी से जीते नहीं देगी क्योंकि वह बहुत दिनों से प्रैक्टिस में है उनके कोच संजय जोजरी ने बताया है कि 70 साल इस्टेडियम में यह जो टीम है अंडर 21 खेलो इंडिया की त्यारी कर रही है और बहुत बढ़िया यह मजबूनती में तो कुल मिला के दर्सकों के लिए तो यह बहुत अच्छा मैच होने वाला ही यह तो जैसे कहते हैं ना कि इस्तदाइस क्या आगया के देखे होता है क्या तो लिए से तौर पर बहुत बढ़िया मैच यह तरदार फुटबॉल का मुझारा करते हुए दोने टीमों के खिलाडी और अब लोग आए इसल के मैच देख रहे तेलिविजन पर और इस मैच को अगर वो देखेंगे लाइस तो उने लगेगा कि यह मैच ज्यादा बेतर है फिलाल गेंगे यह साइड लाइस में बार प्र है और वो भी आज कुर्सी में इतने बड़े वो कोज है कि जादा तर मैच कुर्सी में बैटकर देखते हैं लेकिन यह वाला मैच वो खड़े होकर देख रहे हैं तो अंदाजा लागा सकते हैं आप का फिल दगड़ा मुकाबला होने वाला है और रेफरी ने विसल बजाई एक सूनने की बड़त इस पूरती कलब दिल्ली के पास है और अब कम से कम दो गोल कड़वाल नाइफल को मारने होंगे इस मैच को जीतने के लिए लेकिन फिलाल मैच सुरूए 15 मिनिट होए अच्छे फूटबॉल दोनों टीमें खेल देए हैं बहुत अच्छा यह प्रेकि लेकिन वहाँ पर डिफेंस लाइन इतम चौकन नी संजे चौधरी पूरी तैयारी के साथ अपरी टीम को उतारा है उन्होंने इस मैच में और यह लंबा किक लगाकर के इनको क्लेर किया गया है वहाँ पर खिलाडी मौजूद है इस पूरती कलब दिल्ली के बहुत खतनाक है अपनी काबिने को इस बीच वहाँ पर लैड़ फूटर नियंदर नहीं बना मौका हो सकता है चौतर अपकी अच्छा अटैक मगर कहीं न कहीं यह टार्गेट से काफी बार है तो पिलाल हमला बनाने की कोशिज में गड़वाल नाइपल लेकिन टोकस टोकस है यह गोल की पर अंतर आश्ट इस का आप अजा लगा सकते किस लेविल का यह टूनमेंट रहा है और बट परिवार और आईजन समीति का सुकरिया जरूर अधा कर रहूंगा तमाम जो दर्सक है फुटबॉल देखने हैं यहां पर आए निश्य तोर पर काफी अच्छी इस तरका है मैस है गड़वाल नाइप फ्लैके की तैयारी करेगी वहाँ पर गड़वाल रेजिमेंट की टीम और बहतरीन टीम है दोनों ही जांतक मैं इस पूर्थी कलब दिल्ली की बात करूँ बहतरीन फॉरवर्ड लाइन ने डिफेंस की बात करें चाहे गोल कीपर टोकस की बात करें टोकस ना होगा अगर उन अब ठीक मत्यरका के सामने खेल चलता वाल को नियंतरन में लिया है अपने साथी की लाड़ी को बैक पास किया है तेरा नंबर की जैसी वहाँ पर टैकल किया गया था मौका हो सकता था एक बार फिर से इस बीच मत्यरका को बढ़ ठीक हिल जाता है और जहां तक मैं देख रह है और अच्छा कम समय में काफी अच्छा अनुबाव है उन पर रैफरी सिपका आज एर टू की भूमी का मैं यहां पर होंगे एर वन में और सत्या दर्सन सिंग जी जो की अंतराष्ट एस्तर कि लाड़ी के बारे में जानते हैं डिफेंडिंग चैंपियन है तो यह बढ़ कोवेंट्री बॉक्स की जनब से आज़न समीटी के और से पूरे ब्लोग पर मुग स्वाल जी आपकी स्क्रीन पर बहुत बहुत स्वागत है आपका और निस्ट वर बड़ी खुशी के छड़ है यह तिलाल यह दूर से परियास यहां पर हैं और पार के उपर से इंडिकल ग किसाइड असिटेंट रफरी हैं सिवा चौधरी लोकल वाये हैं बहुत अच्छे वो रफरी का उन्होंने जो एक्जाम पास किया है तो निसीत तर पर यह भी बहुत बड़ी बात है इतने बड़े टूनमेंट में असिटेंट रफरी के स्वा चौधरी को निक्त क्या गया ह तो निसीत तोर पर उसको उनको बढ़ाई देना चाहेंगे इसके लिए और बहुत बढ़िया वो डिसीजन दे रहे हैं और देंगे भी क्योंकि वह क्वालिफाइड है तो निसीत तोर पर यह भी बहुत बड़ी बात है एक जूरू से मैतोपूर यहां पर पड़त पनाई पर यह दर सब्सक्राइब बंडारी जी पैसे जरूर पड़ाते चले जाएंगे पांसो गिजिके पांसे जार रुपे करते हैं फिलाल तो दुरूपास लेदिया आपर नो नुम्मर की जर्सी के लिए चेंड़ से रपर रक्षापंती का पाल को अमने अंतर पाया एक बाप मुकाबला है और यह लीग मैश से लीग मैश ना हो कि आज यह नॉकाउट मुकाबला है दोनों इंटीमों के लिए क्या कुछ होगा बने रही हमारे साथ 90 मिनट और बैतरी मुकाबला है वाइट जर्सी में है गडवाल रजीमेंट के टीम वहीं डार्क ब्लू कलर पे होगी इस पूर्थी कलब दिली के भी तीम पहला हापका केल चलता अब थो इन करते हैं नंबर के जसी के लाड़े हुए अपने साथी के लाड़े को देना चाहते हैं अच्छा इंडर्सेट वहापर अब जबावी हमले की तैयरी पर है बाल पर अच्छा नियंदर है यहां पर ते जैंज किया है राइट लेफ्ट मगर बॉल गई टच लाइन से बहां तो इन मिलता हुआ यहां पे इस पूर्थी कलब दिली की टीम को और संजे चौदरी जी काफी खूँँगे आप तक की परफोर्फोर्फोर्थी कलब की और मैंने कहा था कल का मौसम भी दिली के नुकू जोन्ते आपका पिल्कुल परफेक्ट हनुमान है और हो ना क्यों आप खुद भी एक लाड़ी रहे हैं खिलाल जो इस्तिति है दबाव गडवाल लाइपल के उपर जोन्ते एक्टे एक्टे अक्टे अट्वाल लाइपल के उपर दोरा दबाव है एक तो उन्हें जीत हासि और जैसा हम आपको लगातार बताते हैं कोड़वार जो हमारी विदान सबाह या जो कोड़वार हमारा छेतर है यह आर्मी बहूल है यहां पर आर्मी या एक्स आर्मी पर सनी जाद है इस बीच हमारे बीच में उपस्ते सी दर्जी करा रहे हैं सिरी दिजेंदर चवान जी पूर्व जिलाद्यक्स भाजबा वरिस्ट कारे करता हैं समाजी कारे करता हैं हर सुक दुख में साती हो आजन समीती को इनका लगातार सयोग मिलता रहता है और हमारे साती कॉमेंटेटर कह रहे हैं कि इस उमर में भी बस आपकी जवानी नजर आ रहे हैं और माशालला आप हसते रहे हसाते रहे हो इतनी हम देनी नीची है जो कॉमेंटी करने आज दे रहे हैं सुल्टिव से बुसाय की बात कर रहो है जी हां बिल्कुल गैस्ट ऑफ ओनर का वार्ड उनको दिया जाएगा फिलाल उन्होंनों अभी रदन हमारा सिकार कर लिया दिरेंदर चाहां जी क देखने को मिला ये बूब गडवाल रैजीमेंट की तरफ से ठर्ण जरूर है और ठर्ण के लिए जो जो साधन बताये गए हैं उनका प्रियोगा आप कम से कम करें क्योंकि ये मैच बहुत अच्छे चल रहा है टोकस के बारे में बता रहे हैं आपको अंतर राश्टिस्तर क से गोल की पर हैं और बहुत जवर्दस्त ये मुकाबला चल रहा है गडवाल राइफल की टीम जानती है इस मैच के महत्तों को लगातार और ये तेजी से केंट को लेकर आगे बढ़ना चाहते हैं लंबा थुरू पास बहुत बढ़िया पास आया ठारा नंबर की सच्छी प करने के लिए सिद्धान्त रावत हमारे साथ मौज़ू के नाम से और काफी कोशिस करने के बाद भी कोड़वार की टीम का जो पर्फॉमेंस है वह बहुत अच्छा नहीं रहा हम कहेंगे और फिलाल नवीन रावत आया है फ्लैक लेने के लिए दाइने चोर से उनका फ्लैक है इस टीम के इस पूर्ती कलब दिल्ली जो 16 साल स्टेडियम में लगातार अभ्यास कर रही है और बहुत बड़ी तैयारी के साथ दोनों ही टीम आई है गड़वाल लाइफल भी बहुत तैयारी के साथ आई है और अरों निगी कोश है टीम के वो जानते है किस समय कहा पर कि इस तरह से मैज को जीता जाना है और अभी तो पहले ही आप चल रहा है अभी तो दूसरा आप भी होना है फिलाल ब्याइफी स्टेंड की बात करें तो ब्याइफी स्टेंड में दिरेंदर चोवान जी मौजूद है और पूरो ब्लोग परमुक दुगटना सुरे सस्वाल ज लेकिन अच्छी टीम है तेस तरदार फटबोल खेल रही है और वो जानते हैं अपने कोच को और ये थोड़ी सी मिस्टेक जरूरी थी लेकिन दुबारा दुबारा नहीं कि इन्होंने मिस्टेक बहुत बढ़िया ये गेन को लेकिन गेन साइड लाइफी गड़वाल लाइ मैच में हमेशा आपकी पसंदीदा जी टीम जीते ये जरूरी नहीं लेकिन फिलाल मैच बहुत बढ़िया हो रहा है जोड़दार मुकावला दोनों टीमों के बीच और गड़वाल लाइफल की टीम का लेकिन आप साइड मुझे लग रहा है सारा किया गया है तोकस के बार टोकस की जो हाइट जोन्ते आप समझ सकते हैं काफी अच्छी उनकी हाइट है गोल कीपर के लिए बहुत बड़ा अड़वांटेज है जी हाँ बिल्कुल एडवांटेज दो है टोकस नहीं बलकि वो बिल्कुल गोल कीपिंग में चौकस है और चौकस क्यों नहों इस्पू लाओ देखने को मिलेगे नहीं यह जैसे जैसे यह मैच आगे बड़ता चला जाएगा जैसे कि आपने पहले ही बताएगा अगर ड्रॉब ही होता है तो फिर जो गोल मार्जन है उसको देखा जाएगा फिलाल एक अच्छा मैच चलता हुआ दर्सक काफी क्लोज आ गये हैं से वो टच्छ लाइन से तो और पीछे हो जाएं तो बैतरा बैतर होगा टूर्णामेंट के लिए लैट फ्रैंक से जवाभी हमने के तयारी में है अभी नियंतर है वहाँ पर अच्छा क्लापना फुटबाल देखने को मिलना है साती की लाड़ी को बैक पास दिया अब बाल पर एक बाफिट से नियंतर है गडवाल राइफल का लैट फूटर क्या नंबर की जैसी पैने में फिलाड़ी बाल को लेगे आगे बढ़ते वे डिफेंस लाइन होतनी ही मुस्तिया और जिस तरीक से बाल को टेच्छ लाइन से बाहर किया तो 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 इस मैच की जो इन्पो के लिए तो यह मैच जादा ही इन्पोर्टेंट है इस पूर्ति कलब दिल्ली को तो कोड़द्वार के लोग जानते हो ने जानते हो लेकिन डिपेंडिंग चैंपियन गडवाल राइपल के लिए आज का जो मैच है वो डूएंड डाई वाला है और मैच भी उतना ही नहीं है उन्हें कम से कम दूगोल करने तो फिलाल यह पास बढ़ाया बहुत अच्छा गडवाल लाइपल के खिलाड़ों के पास गेन है लेकिन इस पूर्ति कलब दिल्ली के खिलाड़ी गेन को छोड़ा नहीं है उन्होंने और लंबात रोपास निकाला पास चलद जल्द बीजी रूर्की अधोरी वाला पॉइस वह मैच भी सेम ऐसे ही होना है उसमें रूर्की की टीम को जीतना ही जीतना है अधोरी वाला पॉइस के लिए ड्रोवी काफी है क्योंकि 4-0 से जीते हैं आजो तो जिस तरह का मैच आज आज आप देख रहे हैं यह डो एंड़ाई व इस पूर्ती कलब दिली ने बैतरिन खेल दिखाया है इस बीच एक अच्छी खुसकपरी है हम सब के लिए जी सिंग पटवाल जी जिन्होंने की 11,000 रुपे दिये जो की जेम्यू लिविटेट कोड़द्वार के अध्यक सेम्पर जो मैच चलना है इसमें इस पूर्ती कलब दिली की टीम ट्रो भी कर लेगी तो भी वो क्वार्टर फैनल में पहुंच जाएगी और बहुत जोड़दार मुकाबला दोनोंगी टीमों के बीच चलता हुआ मैच जारी है एक सुन्य की बड़त के साथ यहाँ पे इस पूर्ती कलब दिली की टीम का दबदबा है इस मैच में और बी आपी स्टेंड में बल्ली भाई सिद्वली फंडिचर के ओनर पूरो ब्लोक पनमुक दुगड़दा सुरे सचुवाल जी भी मौजूद है और फिलाल मैच की जो इस्तिती है इसमें इस पूर्ती कलब दिली एक जीरो से आगे है और हम आपको लगातार बता रहे हैं कि दो एक से गड़वाल नाइफल ने कोड़दवार को अराया तो गोल अंतर जो है ओ दिली के फक्स में है फिलाल हमला बनाने की ओच्छा सेंटर क इस पूर्ती कलब दिली की टीम का पलड़ा थोड़ा सा भारी है गड़वाल राइफल की दमदार टीम के वेंटिक चैंपियन टीम और इस मुकाबले में सुनने के मुकाबला था तो इस वजह से थोड़ा सा जो गोल का जो ऑसाथ है वो फेवर में है दिली के फिलाल गेंद पर नियंतर को लेकर कस्मकर जारी है और यह मुका आया पर बनान कि पर निया है कि पार दिखने जाएगे घ्ड़वाल नेफल का लेकिन आज का मैज थोड़ा फसावा है भी घड़वाल नेफल के लिए जिहां पूरा का पूरा फसावा जैसे मौसम हो तीरे दीरे खुल रहा है धूप खिल रही है वो सक्ता है लगकी चाम हो जाए कि अच्छा काटी है अच्छा लबा की शार्ट मीटर का इस बीच अपने साथी खिलाड़ी को पास दिया नौ नमबर की जैसी पहने वे खिलाड़ी जबाबी अपने की तैरी में होगे यहाँ पर देखना होगा किस तरीके से वहाँ पर फुट-बॉल को नियंतर पर अच्छा वाँ पर देखने का इंटरसेप्ट देखने को मिला दिली की तरफ से पूर्थी कलब दिली और काफी तादाद में आज दरस्तक इस मैच को देखने हैं और यह पैसा वसूल मैच है और अगर इस मैच को निए देखा तो कुछ नहीं देखा क्योंकि दोनों ही डीमों के जिसे अमेरिका में सट डाउन हुआ था वैसी खोड़दार बजर में सट डाउन होगे सारे व्यापारी आज दूर दूर से मैच को देखने का है तो इसको आराम से पहले आपका खेल हो चुका है दूसरे आपका खेल चल रहा है और यहां पर थोड़ा सा मैं यह चाहता हूं अगर मैच का परिणाम इस पूर्ति कलब दिल्ली के पक्सिम होता हूं तो सवावाइक तो पर ही क्वाटर फैनल में पहुंच जाएगा क्योंकि यह काफी बड़ा मुकावला है और चो कि क्वाटर फैनल में पहुंचना सिर्फ एक टीम ने है इन दोनों में से तो फिलाल हम हम ने अपने ज्यान के हिसाब से बढ़ा है कि पूर्ति कलब दिल्ली है उसका प्लडा बारी उन्होंने को तीन एक से राया है तो इस लियाद से अगर देखें तो दिल्ली की टीम ड्रॉ में भी आगे जा सकती है तो सुनी जावजी इस बात को थोड़ा चाहें तो यहां प सब्सक्राइब के लिए लेकिन ये गेंद बार के ओपर सीम और इस पूर्ति कलब दिल्ली के जो कोश है सजय चौधरी जिनों में बचाया है कि अंडर 21 ये पिलियर है और ये काफी समय से साथ-साथ-साल स्टेडिम में प्यास कर रहे है और इस वजह से साथ-साल स्टेडिम और ये के ने मार करके रखावा की लाड़ी को बहुत दबाओ के चल्ट डिफेस लाइन के ऊपर लेकिन डिफेस लाइन इक्तम चौकन नहीं है पूर्धी कलब जैसा उनका नाम है और गडवाल राइफल तो फोर्स की टीम है पॉर्ज की टीम है कब जाकर क्या करते तेने ज अच्छा रान वहाबर चेंज किया है टॉप अपड़ बॉक्स भागा हो सकता था हैड़ जोरा बाल को पार निका राइन जोरा नमबर बाल पर अच्छा नियंदर अपने साधिक लाड़ी को फास दिया और जिस तरीके से यहाँ पर टैकल किया गया था और यहाँ पर एक खिलाड़ी सौरी फील कर रहे हैं मगर जेब में तो हाँ जा चुका है और कुछ ने कुछ निकलेगा यहाँ पर इस पूर्दी कलब दिल्ली के खिलाड़ी को और मैच को अगर नियंदर करना होता है अनुस्वासन में इकलाना होता है इन कार्डों का एहम रोल होता है गड़वाल राइफल के लिए काफी में तो कुण मुकावला बहुत अच्छा यह फिरिकिक लिया गया है गेंद पैनल्डी बॉक के उपर है खत्रा मन रहा है लेकिन आज़ादी बिलकुल नहीं दे रहे हैं वहाँ पे कि लाड़ियों को गोल मारने की और यह केंद को अब जाकर किलियर कर लिया गया है गड़वाल राइफल और इस पूर्ति कलब दिल्ली के भीच चल रहा है मैच जिसमें इस समय गड़वाल राइफल की टीम सूने की मुकावले गोल से पीछे लेकिन हमला बनाती भी गड़वाल राइफल की टीम मौका यहाँ पहो सकता है लेकिन वहाँ पर डिफेंस लाइए एक दम चोकन नहीं है तो जोड़दार यह मैच चल रहा है और पूरी तह्यारी के साथ टीम आई है इस पूर्ती कलब दिल्दी की डिफेंडिंग चेंपियन गड़वाल राइफल के साथ उनका यह मुकावला बढ़िया के लिए गया गया और बैतरीन मुकावला चलता हुआ इस बीच गरीमा मैं उपसे दर्जिक राई है बड़े वाईसरी चंद्रमाउन जसोला जी ने जो और पांसो रुपे की नाम की गोशना बरकरार है दर्सन सिंग मंदारी कोड़वाल राइफल के उस के लाड़ी के लिए पर इनाम की गोशना किया जो अब गोल मारेगा एक चेंज किया गया और अरून नेगी अब खुद मैदान में उतरे हैं जानते हैं काफी बड़ा मुक और आये हैं मैदान में जानते हैं कि बहुत महत्वपूर्ण चण हैं और उनकी टीम के लिए गोल करना बहुत जरूरी है और अच्छी टीम है दिल्ली के दी उन्होंने जोड़दार टकर दिये गड़वाल राइफल को तकर क्या दिये पहले आपके गोल की बदोलत आके भी चल रहे हो और अब हराल में जोड़ा सा जोस बढ़ता हुआ रडवाल राइफल का रूट के आने के बाद अरुन नेगी के आने के बाद और यह वह पार के ओपर से निकल गए गें पुद्ने सित तोर पर फ्लैक के क्या पर मिलेगा दाई ने जोड़ से फ्लैक लिए जाना अच्छा यह किकाया है बहुत सांधार और हेडर भी बहुत अच्छा है अंत में गूल बचाया और लगाता हो दोबार बनता हुआ दिल्ली की टीम को अब यह पैसा मैंसे मिलेट काफी बारे बढ़ेंगे तो कि हरून ने के बाद तोड़ा सा होसला बढ़ता हुआ के खिलाडियों का लंबा यह किकाया है मद्देरेका के उपर किरता हुआ जरूर इस पूर्थी कलब दिल्ली का लंबा तुरू पास निकाला है उन्होंने और टीम कोई भी किसी से कम नहीं है बस केवल इंतजारे गोल का गड़वाल नैफल के खिलाडी दाई ने चोड़ से गूल मानना इतना आसान नहीं था यहां से सेंटर करना ही ज्यादा बढ़िया विकल्प था सेंटर करने के बजाए से गोल पोस्में डालने का परियास लेकिन दर्सक समर्थ जिनके बारे में आपको बता रहें कोड़वार में गड़वाल राइफल के लिए भरपूर से तो मैदान की जो फिज़ा है जो मौसम है बिल्कुल बदल जाएगा फिलाल एक गोल से पीशे चल रहें गड़वाल राइफल के आधार पर और फिलाल अपने बीच शिरी चंद मौन जसोला जी हैं भावर मंडल भाषपास दियाकส और सिवा चोधरी का इसमारlles रा लूकल भुआ है बवड़ पर मुक जाने मांदे खेल प्रेमि और प्रगती कंस्टरॉट्षन के आपके rehabilitation सब्सक्राइब करते हैं और जाने माने खेल प्रेमी हैं मुकेश बिस्ट मिर्थी संस्ता से आप लगातार जुड़े रहे हैं एक काउन हजार रुपए की सुंदर धनरासी आपने आजन समिती को प्रजान की है मैं हिर्दै की गहराईयों से आजन समिती के ओर से रपोरदार के तमाम फूटबॉल प्रेमियों के ओर से आपका धन्यवाद क्यापित करता हूँ प्रजान समिती को प्रजान कर रहे हैं आपका हिरता है कि कह रहा है यह से विनंदन स्वागत खिलाल अच्छा मुकाबला चला है गल्वाल डाइफल के टीम प्रवेश साथ तंबर के जर्ची में राजेशने की प्रवेश एक बापते अरुच के पास कहता है कप्तान कोच अरुन नेगी के लिए गेंद को निकाला था इस दाने फ्लैंक ते राजेशने की गेंद को लेकर आगे बढ़ते हैं क्लास अपने साथी खिला ली के लिए लेकिन मुस्ताइदे गोल की पर टोकस और अच्छे गोल की पर है जैसे मेरे साथी कमेंटेटर मेरव परिचे के महताज नहीं है बहुत ही जवाव है पर टोकस ने बहुत लंबा गोल किक दिया है जी हाँ बिल्कु सही आपने कहां और इस भी सुरह सुरहिन लेते वे अपने टीम के लिए और उन्हें के लिए गेंट को निकालना चाहता है लेकिन पीच में गेंट को दिल्ली के खिलाडी ने लिया है और फिर थू पास्तिया इस तरह से अपरात अपरी वाले परियास होगे तो करना एकदम जरूरी है और दिल्ली के लिए तो उनके लिए लाव की स्थिति है कि गड़वाल राइफल एक गोल कर भी लेती है तो भी वह थोड़ा सा से पोजिशन में है फिलाल मैंस अच्छा चलना है दोने टीमें परियास करनी गोल करने का और दिल्ली की टीम पूरी दर करता है जो आज तरिवार है उनके लगी रहोता है बिल्कुस दुरूरी है अपर जिस तरीके से यह पे एक जिरो के निर्नायक बड़त बनाई भी है इस पुर्टे कर दिल्ली ने अपने इरादे साफ साफ कह दिए कि हम तो एक लाग रूपे के लिए है हमें तो यह टौफी है यहां पर गड़वार रेजिमेंट टू वन से जीत कि है तो वो पहुंशे की क्वार्टर फाइनल में लंबी विसल घूचा वाकिक उनका आपने साजी खिलाई के लिए है और गोलकीपर टोकस ने तो बाहर निकाना है बिल्कुल जो टोकस नहीं चौकस कहें तो ज्यादा पेठर होगा और बैक टू बैक यहां पर ạtफ्लैक कि की की मिलेगी ओर हो था हमत्रों पर मगर के उपर से निकलिए तो गौलकीप양 फिरtime ऑपकर मिलेगी अब ठोकस वैदरिंड गोलकीपिझ है और काफी था करद़ाई को बाहर ने वादanton मेंगरी बाहर इस तरीके से टूनेमेंट अभी तक का हुआ है, गड़वाल कपकास का तीसरा दीन है, चार जनवरी को भी एहम मुकाबले होना है, और अनुप जो भंडारी जी थे जिन्होंने गड़वाल नाइफल के पहले गोल पर 500 की भोशना की भी, अब वो गोल एक हजार रुप्य का हो पादल जो कि पिसले वर्थ पेस्ट इफेंडर आके गयते इस पर जो गिताके, और इस बार हैडर के द्वारा गयन तो अचानी चाहिती अपनी साथी किलाडी के लिए, गोल की पर टोकस के पास सीथा गयन, कोई दिकत नहीं, मादमर सिंग के हमारे साथ है, मातुभाई के न है इस बादल ने अरून नेगी के लिए अरून ने की जाने जाते है पने लंबे-saste के लिए होरे तोड़ा पीछ होजा Ein प्लेयर आप से पीछे और पीछे भाई जी साफने वाले एक अच्छा त्रो इन मिलेगा यहां पर अरुने की द्वारा सोला नंबर की जर्सी भे गड़वाल रेजी मेंट के लेकाफी लंबर एक अच्छा त्रो टॉप अपड़ा खत्रा हो जगता है तेरह नंबर की जर्सी अच्छार ग्लारियो आपर उसनाद है कहीं न कहीं बॉल अब गोल लाइन से पार निकलती भी तो गोल किक मिलेगी यहां पर टोकरस के लिए टोकरस काफी अच्छे गोल की परसे और माशालला काफी अच्छे काट काटी की भी स्मार्ट भी है फैन फोलाइंग डे बाई डे है कि अभी एक जिरो से पिछड़ रही है अनुप जब तक अंति मिसिल नहीं बसती है रैफरी की तब तक कुछ कहा नहीं जा सकता जिस तरह की टीम है गड़वाल एपल्ड डिफेंडिंग चैंपियन उससे पहले रनर सफ रहे थे इस प्रत्यूगिता कि कभी भी कम बैक कर स कि लाड़ी को तलासते हुए बाइसिकल की बादल का और पिसने वर्स इसी तरह का किक लगा कर उनोंने अपने टीम को फाइनल जीता है था दर्शकों को याद होगा इस मैदात पर इस पीच गेन आई है कड़वा राइफल के खिलाडी के पास डिफ्लैक्ट होकर गेन दिल् और दोनों यह टीम है बेहतरी फुटबॉल दिखाती हुए यहाँ पर और जो कुछ रो सकता है दोनों यह टीमों को जो कुछ चिखाये गए और सब कुछ मानों उडेल कर लग लिया है दोनों ही टीमोंने और तर्शकों की जो तादा थे वो देखने लाएके संजे नेगी पूर वह खिलाडी एकट वाल विश्य विद्या लेकर और वेटरन फुटबाल में साइद आपको दिखेंगे रक्षा पंपी में गोली माल ले यार और फ्रीकिक मिला है पैनल्टी बॉक्स के बाहर से पैनल्टी बॉक्स अंदर अपने साथी खिलाडी को तरह से एडर के जोर कि यहां इस प्र फजाट भी और बढ़ंगर ऑटा आपको प्र यह कीरा ऑच्छा के लिए अच्छा मुकाबला अब अच्छा मुकाबला और जो अधर के दौरा लागें तो निकाला है बादना वता लगें एंजल के लिये निकाला है एंजल के पास अंधारे नोबर की टेर इनके अंदर काबलियत है बहुत देटा का और इस बार केंद टस्लाइन के बाहर निकाल गए सर्गेया सचीधारभाट इसमिर्टी ओलेडिया फुटबाल पर जो किता पीसरा दिन तीसरा दिन तीसरा दिन का बहुत ही मैं तो पूंड निर्णायक मैच आपर खेला जारा है दिल्ली और गड़वाल स्राइफल डिजी मैंटल सेंटर के बिच जोड़ जोड़ परिगास नाइफ हुटर एक बार फिर खोजी इस बार बोलकी पर उतने थे विकास और और उनेकी प्रवेश के पास गयंदे प्रवेश जिनों ने पहते हुट खेल दिखाया यह इस टूर्णायमेंट में भी तक और एक अभी भी पिनी सूरज के पास गयंदे तूरज नमीन दावत के लिए निकाला है नमीन देखना है गयंद थूफास दिया है अपने शाथी सब्सक्राइब कर दो कर दो कर सकते हैं पर जिस तरीके से माइनस पास दिया था उसे हैटर को बेदना चाहते हैं एट बाइस सेक्षिन के बॉक्स उसमें पिपल किया है आप टोकस है टोकस की जो पॉपलेटी रेट है वो सारे स्किल तोड़ती चली जारी है फिलाल तो यहां पर फ्लैकी की तैयारी में होंगे देखना होगा और इस टाइम पर जिस तरीके से जब एक अचक एक अनुप अगर एक बात अगारें तो लाइन मे चाहते ने कुष्चत के साथ ऑलनावत पर हाँ पास दिया है राजे इसनेगी के लिए जो कि टीव कंता यह उन्होंने को बढ़ाना चाहता अपने साथ कि लाड़ी के लिए लेकिन के अंच तर्छ लाइन के पार ऑशी हां पिल को सुरृती और बाई का एक नारा है एक गोल कि अब हमें किसी ना किसी काराण इस मैच को बराबरी पे लेके आना फिर दूसरा गोल दागना जिसे दो एक से चीपते हैं तो पहुंचेंगे कौर्टर फाइनल पे एक पार फिर से और उन्हें की थोईन लेने के लिए और कामी लंबा थोईन होगा यह लगा पैनल्टी बॉ पीछे रहे गोल पॉसरी अच्छा द्रोवा पर बॉक्स के अंदर देखना होगा और अलुका मैं चाहूंगा गोल पोस्के पीछे तो कता ही न रहे हैं दर्शकों से गुजारी से हमारे जानकार दर्शक बहुत ही उच्चुकोटी के दर्शक अनुसाची दर्शक के पीछे अधिक फ़ेशन देने हमारे जितने वॉलेंटियर है थुला अधा देए इनको गूल पोस्के आसपास जो लोग है ताकि किसी तरह की दिकत न हो निर्णायकों को और जामेंटर आगें को नवीन ने के पास गयने नवीन ने गेन पढ़ाइति अपने साथी खिलाली के लिए और इस बीच गेन निकलिया टस्ट लाइन के बाहर थुराइन इन फेबर अफ गड़वा डैपल लेजी मेंटर साइंटर लैंसी डाउन अरुन लेगी के लिए और गेन को लिया भी उन्होंने बहुत कुप्सूरती के साथ गेन्थ है एक बाद फिर गेन्थ को सरकार्या ना सुरज के पास सुरज अरुन लेगी के लिए अरुन लेगी गड़वाल रैफल के लाड़ी और बता रहे हुआ है अश्ट यसरा वो दिरेंदर कंडारी है हमारे साथ मौसम काफी सर्द है और लेके बाई यह सर्द नहीं है यह दिली के फैबर में मौसम मैंने सुबही एनाल इस पूर्थी कलब दिली ने और सुनाई में आया कि कल गुडू सिंग चाहन भी मैदान में उतरेंगे बैतरिन मुकाबला चलता वा जो दर से कभी मैदान में पहुचे पहुचे उनको मैं बतातू कि इस पूर्थी कलब दिली ने एक जिरो की बड़त बना लिए दूसरे हा दिली के और दो नंबर की जर्शी पेंडे में खिलाड़ी है अच्छा नियंतर रहता है गेंद के उपर इसकिल माशालला इसकिल में किसी तरह की कोई कमी नहीं है और यहां पर आफ़ार के जारा सिवा चौधरी का लोकल वाई सिवा चौधरी और एक सूरज के पास गेंदे जी आरार्ची के लंबा किक लगा कर अब सारे जो आफसर ने अपने खोल दिये हैं गेंद को निकाला है वाई फिलैंक पे एंजल के लिए लेकिन इसे पहले एंजल को गेंदे की देख पाएंगे और मैं समाझ सकता हूं आपके जोस को जो कि जादा समय बचा नहीं होगा औ और अपने साथी खिलाडी के लिए गेंद को निकाला है दाइनी फ्लैंक पे एक और फिर बाक्स के अंदर एडर के द्वारा के लिए निकाली है दोबाव जरूर बना रही है यहां पर गड़वाल आफनल की टीम लेकिन जो परिणाम है वह उन्हें मिल नहीं पा रहा है जि मैं देश भारत की यह तमाम बहत्वेंटी में है और एक स्रावत और हमारे तरह से किरफिया अपनी सुरक्सा का ध्यान भी रखें थोड़ा देख लिजेगा आप लोग जोस में ऐसा नो ओस होते हैं और आपकी फाइनल देखने सेमी फाइनल देखने और फाइनल भी देखन अब फिर्फ्र पाइनल लेकिन उस्ते प्रक्षा पंक्ति के खिलाडी अनुझ के पास गेंदे अंतरास्टेखी खिलाडी और उन्त जूसते पहुंचाए दिल्ली के और इतलम पागी को पहुंचाई विकास बोलकीपर हैं अपने साथी खिलाडी को हाथ हिला इसाप आराम क पाकी मैं देख लूँगा सूरज के पास गेंदे और अब जादा उप्सन है नहीं यहां पर गड़वार लाइफल के टीम के पास अगर इस मुकाबले में बने रहना है तो कहीं न कहीं अब गोल करने होंगे राजेशनेगी बैक पास के नमीन रावत के लिए नमीन रावत दे पास और दर्शकों का है उनके उपर फोकस और आज दर्शकों का दिल जीता है उन्हाने अपने शांदार गोल कीपिंग से और माशालला जो हाइट है जो बॉडी लेंगवेज है जो कॉन्फिडेंस लेविल है वो देखने लाए का नूब बैतरे मैच चलता हुआ जो दर्स किस मैच को देखने आए है घर से आज और मुकाबला कल भी होना है उसके लिए आप बने रहेंगे कल एक मैध्री मैच भी होगा ओल्ड वर्सिस गोल्ड उसमें क्या कुछ होता है फिलाल तो आज उस सारे प्लियर आज अपनी तैयारियां करेंगे एक प्लाड़ी जरूर इं उन्होंने गोल की किया तो कितना कॉंफिदेंस लेवल हाई है इस खिलाड़ी के अंदर अंतराष्टी अस्तर के खिलाड़ी टोकर्स और बैत इन गोल कीपिंग करोने मुझारा पेश किया इस जवाबी अमने के तैयारी पे तो नमर की जैसी पहने मोगा हो सकता है और कह सकत है और दो मिनट का इंजरी टाइम है मैं देख रहाता है वहाँ पर इस दो मिनट में बैक टू बैक तू बैक दो टू बैक तू पढ़ेंगे गटवाल रेजिमेंट को अगर टूनमेंट में बने रहना है मगर ये अगर इतियास के पन्नों की अगर बात करूं पिछल तस से अगर आज गटवाल रेजिमेंट इस मैच को कहीं हार जाती है तो ये पहली बार होगा कि लीग राउंड में बाहर हो रही है जी हां और दो मिनट का इंजरी टाइम है जिस तरह से दिखाए गया था जो डिजीटल वाच है उस पर निस सो चपन और 1986 में गटवाल कब को जीत सब्सक्राइब कर दो हजार सत्रह में भी इस टीम ने इस परतियोगी ता पुछ जीता सा तो खुल मिलाकर जो ही थी आसे उनका बहुत अच्छा है जमेंच दिली के खिलाडी बहुत जल्दी गेंट को अपने साथी खिलाडी के लिए बढ़ाना चाहते लिकिन दीपक राज सब्सक्राइब कर देखने को मिल रही है और क्यों ना मिले क्योंकि यह टूनाबैंट है और इंडिया टूनाबैंट जिसमें जमसित्पूर एप्ट मिलाप और अनुप अगर गढ़वाल कप की बात करें 1956 में कोड़वार स्पोर्स कलब की टीम ने गढ़वाल आइफल को प पत्रकार और अलगातार इस तरह की गती विदियों से आप जुड़े रहते हैं और इस सोच के बखते हैं हैं और कर दो कास टो कस एक बार फीचर कास टो कस हो सकते हैं फिलाल दर्सक कहीं गराउंड के अंदर ना जाएं यह दर्सक फुटबाल ना खेलने लग जाएं इस ची एक लाक और ट्रॉफी चीतनी है तो बैक टू बैक दो गोल करना पड़ेंगे फिलाल तो यह अभी काफी दूर है दिल्ली काफी दूर है मगर दिल्ली वालों के लिए कट वाल कफ काफी पास आ रहा है जिस तरीके से नो नो ने इस पर परफॉरमेंस दी है इसके बाद हम ज और यह अपसाइड काई सारा सिवा चाहजरी का एक बार फिर दीपोंतिंग ने की जी शायद परिणाम को नोंने गले लगा लिया है और इस बीच कहना मुश्किल है क्योंकि दर्शा कमाने बाई और काफी अंदर बट चले हैं और जानते हैं अंतिम छण है और रोखना चाह और होगी क्योंकि बहुत लंबी फैन पॉलेंगे करीवन 15-20 सालों से अरुनेगी के वन साइडेट फैन से कूर्टवार में गड़वाल रेजिमेंट के फैन से क्योंकि गड़वाल की भूमी पे काफिस सैनिक हैं फौजी परिवार से तालुकात रखते हैं तो चाहते हैं इ देभूमी यातरा देखने के लिए आपका धन्यवाद